हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ka bazar पर। और DCX system के आईपीओ के ग्रे मार्केट अपडेट को लेकर, अलॉटमेंट स्टेटस को लेकर जितने भी आप लोग के डाउट्स आ रहे हैं, क्वेरीज आ रही है, सबको मैं इस वीडियो में क्लियर करना चाहूँगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके आएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, अभी तक आईपीओ का जो अलॉटमेंट स्टेटस है उसका पता नहीं चला है, अभी तक वेबसाइट जो है वो रन नहीं कर रही है। उसके बारे में बात करेंगे आगे, कितना करंट ग्रे मार्केट चल रहा है। ग्रे मार्केट भी दोस्तों कुछ प्रकार के चल रहे हैं, कुछ वेबसाइट्स पर ग्रे मार्केट शूटअप होते हुए देखने को मिल रहा है और कुछ वेबसाइट्स पर ग्रे मार्केट स्टेबल रहते हुए देखने को मिल रहे हैं। बट ओवरऑल जो ट्रेंड है आईपीओ का वो काफ़ी पॉजिटिव है। कोई भी ग्रे मार्केट दोस्तों नेगेटिव मतलब गिरावट नहीं कर रहे हैं, सब ग्रे मार्केट्स में थोड़ी तेजी है लेकिन कहीं पर ज़्यादा तेजी है। तो सबसे पहले दोस्तों आज सात नवंबर का दिन है। करंटली आज के दिन का अगर इवेंट की बात करी जाए तो अलॉटमेंट स्टेटस का दोस्तों आज दिन है सात नवंबर का, डेफिनेटली अलॉटमेंट स्टेटस का दिन है। एंड करंटली सात बजे का टाइम होता हुआ देखने को मिल रहा है और अलॉटमेंट स्टेटस का अभी तक कोई अता पता नहीं है। ये कारण क्यों बताऊं दोस्तों, तो कारण है दोस्तों ओवर सब्सक्रिप्शन। ऑलमोस्ट दोस्तों 66 टाइम्स तो 62 टाइम्स तो दोस्तों रिटेलर्स ने भरा था। तो ये सबसे ज़्यादा ओवर सब्सक्रिप्शन की बात होती है। जब भी ऐसे ओवर सब्सक्रिप्शन आईपीओज में आते हैं तो डेफिनेटली दोस्तों आप कह सकते हैं कि वेबसाइट अटकती है। Last time I think so Dream Folks का आईपीओ भरा था 40 टाइम्स, तो उसका जो अलॉटमेंट स्टेटस था वो नेक्स्ट दिन सुबह आता हुआ देखने को मिला था। तो आई थिंक सो ऐसा ही कुछ इस आईपीओ में होता हुआ देखने को मिलेगा। और मेरी यही सलाह है, पैनिक ना होइएगा, 10 बजे तक का वेट कर लीजिएगा। अगर 10 बजे तक वेबसाइट चालू ना हो तो मैं आपको तीन तरीके बताऊंगा, उन तरीकों से आप चेक कर सकते हैं आईपीओ को। सबसे पहले अगर अपन बात करी जाए तो दोस्तों सबसे पहला मेथड है कि आप कल सुबह चेक करिएगा। अगर आज नहीं होता है तो कल सुबह आप लिंक इन टाइम की वेबसाइट खोलिएगा, वहां पर चेक कर लीजिएगा, पैन नंबर डाल के एट द एंड आप सर्च करेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि आपको आईपीओ लगा है कि नहीं लगा है। दूसरा तरीका है अपना यूपीआई चेक करना। जब भी अपन यूपीआई चेक करते हैं तो वहां पर एक रिक्वेस्ट बनती हुई देखने को मिलती है। अगर आपका पैसा डेबिट नहीं होता तो पेंडिंग लिखा हुआ होता है। अगर आपका जो वो यूपीआई मैंडेट है वो रिवो रिवोक्ड होता है, दैट मीन्स आपको आईपीओ नहीं लगा। और अगर आपका यूपीआई आईडी प्रोसेस्ड हो जाता है दैट मीन्स आपको आईपीओ लग गया है। ये आप ये भी आप चेक कर सकते हैं। बट मेनली ये जो वर्क करता है वो आई थिंक सो बारह बजे के बाद करता हुआ देखने को मिलता है। एंड थर्ड मेथड है दोस्तों बैंक बैलेंस चेक करके। दोस्तों काफ़ी सारे लोगों के बैंक बैलेंस जो है वो पहले अपडेट होते हुए देखने को मिल जाते हैं। काफ़ी सारे लोगों का मेरे पास कमेंट आया कि सर पैसे वापस आ गए, दैट मीन्स आईपीओ उनको नहीं लगा है। एंड डेफिनेटली बैंक बैलेंस के थ्रू आप चेक कर सकते हैं। और नेट बैंकिंग भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है जहां पर आप जाके चेक कर सकते हैं कि आपको आईपीओ लगा है कि नहीं लगा है। ये काफ़ी अच्छे मेथड्स है, रिलायबल मेथड्स है। मैं भी इन्हीं मेथड्स को चूज करता हूँ अगर आईपीओ का अलॉटमेंट की बात करते हैं, वरना पेशेंस रख लीजिए, कोई बड़ी बात नहीं है, आईपीओ ही है, कल सुबह तक आपको ज़रूर मालूम पड़ता हुआ देखने को मिल जाएगा। एंड सुबह अगर मान लीजिए वेबसाइट नहीं भी चलती है तो बैंक बैलेंस तो hundred percent I think so आपके आता हुआ देखने को मिल जाएगा। अब अगर ग्रे मार्केट की बात करी जाए तो दोस्तों ग्रे मार्केट्स पर चलते हैं। सबसे पहले ग्रे मार्केट है दोस्तों आईपीओ वॉच की वेबसाइट, और यहाँ पर जो ग्रे मार्केट चल रही है वो लगभग सेवेंटी फाइव रुपीज़ चलती हुई देखने को मिल रही है। एंड डेफिनेटली यहाँ पर जो ग्रे मार्केट है उसकी एक खासियत है कि सेवेंटी रुपीज़ से नीचे इस वेबसाइट पर अभी तक ग्रे मार्केट नहीं गई है। सेकेंड है दोस्तों चित्तौड़गढ़ डॉट कॉम की वेबसाइट, और यहाँ पर जो ग्रे मार्केट चल रही है वो करंटली सेवेंटी फाइव रुपीज़ चलती हुई देखने को मिल रही है। यहाँ पर भी सेवेंटी रुपीज़ से नीचे अभी तक ग्रे मार्केट नहीं जाती हुई देखने को मिल रही है। एंड थर्ड है दोस्तों चाणक्य डॉट कॉम की वेबसाइट, और यहां पर जो ग्रे मार्केट चल रही है सबसे ज्यादा 85 रुपीस, जी हाँ 85 रुपीस यहां पर ग्रे मार्केट चलती हुई देखने को मिल रही है। लॉट की अगर बात की जाए तो 72 का लॉट साइज है, तो आप मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं 85 इंटू 72 अप्रोक्सीमेटली दोस्तों साढ़े छह हजार रुपए तक का मुनाफा आपको इस आईपीओ में होता हुआ देखने को मिलेगा अगर इस वेबसाइट के अनुसार ग्रे मार्केट चलता है। एंड अगर मेरी बात करें एवरेज लेके चले तो मेरी यही सलाह है दोस्तों जो ग्रे मार्केट रह सकती है वो एट्टी रुपीज से एट्टी फाइव रुपीज के बीच में रहती हुई देखने को मिल सकती है। आईपीओ ओवरऑल अच्छा है, अगर आपका पर्सपेक्टिव लिस्टिंग इनका है तो जरूर आप दोस्तों दस रुपए का ग्रे मार्केट, दस रुपए का स्टॉप लॉस लगा के अपना जो स्टॉप लॉस है उसको ट्रेल कर सकते हैं। एंड अगर आपका नजरिया लॉन्ग टर्म का है तो जरूर आप इसको लॉन्ग टर्म में भी होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म में डिफेंस तो आपको कुछ नहीं मिलता हुआ देखने को मिलेगा, और डिफेंस लॉन्ग टर्म में आपको और अच्छा और बढ़िया अनलॉकिंग दिखाता हुआ देखने को मिलेगा। और एट द एंड मेरी यही सलाह है आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, जिनके पास भी आईपीओ आएगा उन सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन, और जिनको नहीं आया दिल छोटा नहीं करेगा, आगे और भी अच्छे आईपीओज आ रहे हैं, जैसे कि अभी आइनॉक्स विंड का आईपीओ आ रहा है, वो भी मुझे लगता है कि अच्छा लिस्टिंग गेन देगा। एंड ग्लोबल हेल्थ के आईपीओज है, काफ़ी अच्छे अच्छे मेन लाइन आईपीओज आगे आने वाले हैं, तो डेफिनेटली आगे लगाइएगा आप आईपीओ, जरूर आपको आईपीओ मिलने की प्रोबेबिलिटी जो है वो आने वाले आईपीओज में बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। और मेरी यही सलाह है दस बजे तक आप चेक कर लीजिएगा, अगर दस बजे नहीं आता तो कल सुबह तक आप आईपीओ का अलॉटमेंट जरूर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thank you for watching this video.